हुआ हुआ फ्रेंट्स वेलकम बाग पो मैं चैनल सब कुछ अन्बॉक्स और आज हमारे पास है और नया प्रोड़क्ट जो की पेटे मौल से ओडर गया है और जैसे कि दोस्तों टाइटल से समझ गया हूंगे आपको कि यह प्रोड़क्स आपके डे टू डे लाइफ में घर म नयुक्रिक्ट के जिवर बात को हमेशा यूज करते हैं तो यहां पर आप बॉक्स देख सकते हैं किक्तू प्रापर पाकेजसिंग तेब मलता है और अब हम करते हैं सब एक से कहना क्या क्या कि आप मार्केट में परिशेस करते हैं Japanese你 मत्रों अब आ आपको अच्छा आपको लगता है कि प्रोड़क्ट आपका फट जाएगा या फिर कुछ डैमेज हो सकता है तो ऐसा कोई चांस नहीं है इटीम अपने कस्टमर के साथ साथ अपने सारे चों डिलीवर करता है उसका बहुत अच्छा ख्याल रखता है और यहां पर आप देख सकते हैं इसको मैं खोल कर आपके सामने दिखाता हूं तो यह जो दोनों प्रोड़क्ट हैं दोस्तों यह वही प्रोड़क्ट है जिसको आ खरीबते हैं मार्केट से तो डेफिनेटली आपको यह कॉस्ट करेगा 90 रुपीज एक पर चेक करते हैं दोस्तों इसका प्राइज तो यहां टोटल वेट देखें फरस्ट अफॉल चार टिकिया है जो की 200-200 ग्राम की है टोटल 800 ग्राम और यहां पर लगा है जैसे कि हर एक प बहुत ही हलकी अक्षरों में 92 रुपीज तो यह अक्षिल प्राइस है 92 रुपीज की यह सर्फ एक्सल जो की स्टेल एरेजर है मिलता है मार्केट में और आप अपने जनरल स्टोर इवन बिग बजार या फिर मोर या फिर कोई भी अधर स्टोर पर जाएंगे तो मैंने और किया है यह ओडर किया है मैंने पेटियम मॉल से जैसा कि दोस्तों मैंने बताया और आपको मैं एक प्रोडिक्ट खोल के भी दिखा देदा हूं क्योंकि इसके अंदर को यह डूबली के सी या फिर कुछ ऐसा जो क्वालिटी के साथ चेंज किया जा सके ऐसा कुछ सब्सक्राइब है यहां पर प्राइज चालते हैं यहां पर में टाइस न्दर नाइन रुपीज केश बैक दर तो यह बात करते हैं यहां पर देखे दोस्तों नाइनटेट्वी तो मैंने एक्चली दो गारे हैं तो मुझे 18 रुपीज से वह हुआ है और अभी भी आप अग तो इस बार को भी दिखाना जाओगा दोस्तों भी अगर आपको लगता है इसमें कोई चेंजिस है या फिर कुछ गड़बड उसकता है तो डेफिनिट लिगवर में प्रोड़क्ट भी आपको अंदर से खुल कर दिखाना जाओगा तो इस तरीके से यह पैकेजिंग रहती है सेपरेट एक एक सूप की पैकिंग रहती है तो यहां पर आप देख सकते हैं जब हब आप उपन करेंगे एक सर्फ एक्सल को इस बार को तो यह बार इस तरीके से कुछ आपका एक 200 ग्राम का बार होता है और अगर आप इसको भी उपन करते हैं दोस्तों तो यहां पर आप बिल्कुल सेम बार मिलेगा जो आप अपने वाश्रूम में स्टेन एरेज करने के लिए रखते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं जो सर्फ एक्सल मोटे मोटे अक्षरों के अंदर आपको दिख जाएगा और सबसे अच्छी बात है गल्टा थोड़ा स्लो है और सबसे बड होती ज्यादा टाइट होता है मतलब अपकी अगर फुली आटोमेटिक या फिर सेमी आटोमेटिक मशीन है जो आपकी तो वह मशीन वह इरेज नहीं कर पाती है जिसके लिए आपको चाहिए ब्रश या चाहिए आपको कोई अच्छा साबुन जो सारे ही दाग जो लगे वह ह कोफी का दाग हो गया या फिर आप खाना खारे शट पर आपके सब्जी गिर गई है तो वह इन दागों को हैंडल करने के लिए आपको ब्रुष चाहिए और एक अच्छा सोप चाहिए तो बहुत अच्छा ओप्शन है बहुत अच्छी से क्लीन करता है आप जैसे स्नीकर्स पहनते हैं या शूज पहनते हैं तो जो वाइट कलर की पट्टी होती है जनरली स्नीकर्स में होता है तो आप उसके लिए स्कमाल करें शोप का और साथ में स्कमाल करें जो ब्रेश होता है आपकर जिसे आप ब्रुष करते हैं खराब हो जाने पर उससे तो यह बहुत आपको आफ़ लाइन या फिर जो नेरस्ट स्टोर होता है जनरल स्टोर आपको ब्रुष कोई भी जरूरत नहीं तो आप को पूरा मौंट पर करना पड़ता है और हमें क्या करनी है और आप सोसते कि लगता है शिपिंग चार्जिस या हैंडलिंग चार्जिस तो दोस्टों पैसा नहीं है आप 3-4 प्रोडेक्ट और करते हैं तो आपकी प्रोडेक्ट डिलिवरी बिल्कुल फ्री हो जाब दिया है वीडियो कैसा लगा दोस्तों मुझे जरूर बताएं लाइक करना ना भूले और दोस्तों के साथ शेर करें ऑनलाइन बाई करने के फायदे देखें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि लेकर आ रहा हूं कुछ और नहीं वीडियो कुछ और नहीं ग्रोसरी आइडम्स अपने आने वाले वीडियो में थैंक्यू सो मच